खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
इस वक्त की बड़ी खबर ब्रेकिंग सेंटर से आपको दे दें, शाहजहांपुर की लापता लड़की का मामला इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में, इस मामले में अहम सुनवाई हो रही है और कोर्ट ने लड़की से मिलने की मंशा जताई है। कुछ देर पहले यूपी पुलिस के डीजीपी ने ABP News से बातचीत में लड़की और उसके दोस्त को राजस्थान में ढूंढ निकालने का दावा किया था। कोर्ट ने पूछा है कि लड़की अभी कहां है, आज उसे कब तक हमारे सामने पेश किया जा सकता है। कोर्ट ने यूपी सरकार के वकील से 5 मिनट में इसकी जानकारी देने को कहा है। Shahjahanpur केस में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है और कोर्ट ने लड़की से मिलने की मंशा जताई है। बड़ी खबर इस वक्त की, आज ही राजस्थान से ये छात्रा जो है, जो लापता थी, वो बरामद हुई है और कोर्ट ने पूछा है कि कब तक लड़की को पेश किया जा सकता है, क्योंकि कोर्ट ने लड़की से मिलने की मंशा जताई है।
तो आज ही राजस्थान से ये लड़की मिली है जिसे लेकर तमाम तरह के सवाल खड़े हो रहे थे। बीजेपी के बड़े नेता आरोपों के घेरे में हैं। आपको सुनवाते हैं कि पुलिस ने इस बारे में क्या कहा है, लड़की की आखिर बरामदगी कैसे हुई।
लड़की की बरामदगी हमारी सबसे पहली प्राथमिकता थी और यही कारण था कि हमने प्राथमिकता को देखते हुए लड़की की बरामदगी के लिए हमने कई टीम्स का गठन किया और हमने इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस के माध्यम से उसके सभी डेटाज को हमने कोलेट किया, कलेक्ट किया, एनालाइज किया और हम उसके मूवमेंट्स को ट्रैक कर रहे थे कि किन-किन जगहों पर लड़की स्वेच्छा से अपने साथी के साथ जा रही थी और अंततोगत्वा हमें सफलता मिली, हमारी पुलिस को सफलता मिली और हमारी पुलिस की टीम ने राजस्थान से उसको बरामद किया और लड़के को भी बरामद किया। अब उसके बाद जो कानूनी प्रक्रिया होगी वो उस कानूनी प्रक्रिया को हम अमल में लाएंगे और शाहजहां पुलिस जो है उस पर कार्रवाई करेगी।